हेलो दोस्तों, GENERAL GYAN यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम उत्तराखंड कुमाऊं के प्रमुख ताल व झीलों के बारे में चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने उत्तराखंड की प्रमुख औषधीय पौधे के बारे में चर्चा की, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। उत्तराखंड कुमाऊं के प्रमुख ताल व झीलें। कुमाऊं की प्रसिद्ध झील nainital. nainital को स्कंद पुराण में त्रिऋषि सरोवर कहा गया है। nainital को सरोवर नगरी तथा झीलों की नगरी भी कहा जाता है। nainital सात पहाड़ियों से घिरा है, जिसमें china peak, नैना पीक, शेर का डांडा, आयरपात, देवपात, हाड़ीवली, snow view, आलमसरिया कांटा शामिल हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है nainital की खोज 1841 में सीपी बैरन ने की थी। nainital के दक्षिण पूर्वी भाग से बालिया नदी निकलती है। nainital की लंबाई 1430 मीटर, चौड़ाई चार सौ पैंसठ मीटर तथा गहराई 16 से 26 मीटर है। bhimtal. bhimtal एक त्रिभुजाकार झील है। nainital की तरह इसके भी दो कोने हैं, जिन्हें tallital और mallital के नाम से जाना जाता है। bhimtal nainital जिले में स्थित कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल है। bhimtal की लंबाई सोलह सौ चौहत्तर मीटर, चौड़ाई चार सौ सैंतालीस मीटर तथा गहराई 26 मीटर है। naukuchiya tal. naukuchiya tal nainital से लगभग 26 किलोमीटर वो bhimtal से लगभग 5 किलोमीटर की दूरी पर nainital जिले में स्थित है। naukuchiya tal में नौ कोने हैं, इसलिए इसे naukuchiya tal कहते हैं। naukuchiya tal कुमाऊं की सबसे गहरी झील ताल है। naukuchiya tal की लंबाई 950 मीटर, चौड़ाई 680 मीटर तथा गहराई 40 मीटर है। सात ताल। सात ताल nainital से लगभग 25 किलोमीटर तथा bhimtal से लगभग 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित कुमाऊं की सबसे सुंदर झील है। यहाँ सात झीलें हैं, जिनमें से कई सूख गई हैं। इनमें नल दमयंती ताल, गरुड़िया पन्ना ताल, पूर्ण ताल, लक्ष्मण ताल व राम सीता ताल प्रमुख हैं। यहाँ नल दमयंती ताल की आकृति आश्व खुर के समान है तथा इसमें मछलियाँ नहीं पकड़ी जाती हैं। khurpatal. khurpatal nainital से लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। khurpatal की लंबाई 1633 मीटर, चौड़ाई 5000 मीटर है। khurpatal का आकार जानवरों के खुर के समान है। jhilmil tal. jhilmil tal champawat जिले के tanakpur ब्रह्मदेव से लगभग 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। jhilmil tal दिन भर में सात बार रंग बदलती है। jhilmil tal लगभग अड़सठ सौ वर्ग मीटर में फैली है। मान्यता है कि माँ पूर्णागिरी इसी पावन झील में स्नान किया करती थी। झील के किनारे माँ झिलमिल का मंदिर भी बना है।
इस झील को पांडवों की उत्पत्ति भी मानते हैं। क्या दोस्तों आपको पता है, पांडवों की प्यास बुझाने के लिए झील के ऊपर की पहाड़ी में भीम ने बड़े से पत्थर में घुटना मारकर पानी का स्रोत पैदा किया। द्रोण सागर, यह ताल उधम सिंह नगर के Kashipur से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह गुरु द्रोण ने अपने शिष्यों को धनुर्विद्या की शिक्षा दी थी। girital, यह ताल उधम सिंह नगर जिले में है तथा इसके निकट चामुंडा का भव्य मंदिर है तथा यहाँ दूर दूर से पर्यटक घूमने आते हैं। syamala tal, syamala tal champawat जिले में स्थित है। यहाँ सफ़ेद कमल के फूल खिलते हैं। syamala tal के किनारे विवेकानंद आश्रम स्थित है। यहाँ झूला मेला लगता है। tarag tal, tarag tal Almora जिले के chaukhutiya से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस ताल में पानी की निकासी के लिए पांच सुरंगें बनी हैं, जिसमें से तीन अब बंद हो गई हैं। sukunda tal, sukunda tal Bageshwar जिले से लगभग अड़तीस किलोमीटर उत्तर में पोथिंग नामक गांव के समीप स्थित है। sukunda tal गांव के उत्तर पश्चिम में लगभग 5000 फीट की ऊंचाई पर एक पर्वत की चोटी पर स्थित है। सुकुंड दो शब्दों सु और कुंड से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है एक सुंदर कुंड। मान्यता है कि हिमालय में निवास करने वाले सभी देवी देवता यहाँ हर रोज प्रातःकाल स्नान करने आते हैं। चारों तरफ से जंगलों से घिरा होने पर भी इस कुंड में गंदगी नहीं दिखाई देती। जब कुंड में पेड़ों की कोई भी सूखी पत्ती गिर जाती है तो यहाँ निवास करने वाली पक्षियाँ इन पत्तियों को अपनी चोंच द्वारा बाहर निकाल देती हैं। इस कुंड का निर्माण महाभारत काल में बलशाली भीम द्वारा किया गया था। पांडवों के अज्ञातवास के समय पांडवों को यहाँ काफ़ी प्यास लग गई, तब भीम ने अपनी गदा से इस चोटी पर प्रहार किया और एक कुंड का निर्माण कर दिया। भारत के स्विट्जरलैंड कहा जाने वाला प्रसिद्ध पर्यटक स्थल कौसानी और सुकुंडा की ऊंचाई लगभग बराबर है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक व शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस को आप मिस ना कर पाएँ।